हेलो दोस्तों, यूट्यूब चैनल जयविद स्टडी में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि हम मध्य प्रदेश के विविध के बारे में चर्चा कर रहे हैं और इसी सीरीज में आज हम मध्य प्रदेश के कुछ कार्यालय भवन व पार्क के बारे में चर्चा करेंगे और साथ में हम विश्व के कुछ प्रमुख संगठन की भी चर्चा कर रहे हैं। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखे तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उनकी लिंक दे रखी है, तो वहाँ जाकर आप वो वीडियोस देख लेना। वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब चैनल को ज़रूर कर दीजिएगा। और साथ में <clears throat> अगर आप किसी भी परीक्षा की तैयारी करना चाहते हैं या प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो परीक्षा ऐप के माध्यम से आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, जिसमें एक सत्रह मार्च को एक विशेष टेस्ट का आयोजन हो रहा है, जिसमें आप टेस्ट देकर अपनी रैंक का अंदाज़ा लगा सकते हैं या अपनी तैयारी कितनी है इसका भी आप यहाँ पर अंदाज़ा लगा सकते हैं। तो चलिए आज के टॉपिक की हम चर्चा करते हैं, जिसमें मध्य प्रदेश के भवन व कुछ पार्क के बारे में हम चर्चा करेंगे। ये है हमारे सामने मध्य प्रदेश के कुछ कार्यालय व भवन। सबसे पहले हम बात करते हैं राज्य का पुराना जो विधानसभा भवन था, इसका नाम है मिंटो हॉल। कई बार ये प्रश्न पूछा गया है कि पुराना विधानसभा भवन का नाम क्या था। पुराने विधानसभा भवन का नाम मिंटो हॉल था। उसके बाद अगर नवीन विधानसभा भवन की हम बात करें तो नवीन विधानसभा का ना, भवन का नाम है इंदिरा गांधी विधानसभा भवन। तो ये भी इंपॉर्टेंट लगा लीजिएगा। अगला है राज्य का सचिवालय। राज्य का सचिवालय जो है वो है वल्लभ भवन। वल्लभ भवन राज्य का सचिवालय है। उसके बाद राज्य का संचालनालय है, ये है सतपुड़ा भवन। राज्य का संचालनालय सतपुड़ा भवन। उसके बाद राज्य विद्युत मंडल जो है, राज्य का विद्युत मंडल जो है इसका नाम है शक्ति भवन। राज्य का विद्युत मंडल शक्ति भवन। राज्य का विद्युत नियामक आयोग ऊर्जा भवन। राज्य का विद्युत नियामक आयोग जो है इसका नाम है ऊर्जा भवन। अगला है राज्य मानवाधिकार आयोग। राज्य का मानवाधिकार आयोग जो है इसका नाम है पर्यावास भवन। इंपॉर्टेंट लगा लीजिएगा इसको। राज्य का मानवाधिकार आयोग जो है इसका नाम है पर्यावास भवन। उसके बाद मध्य प्रदेश पाठ्य पुस्तक निगम। मध्य प्रदेश पाठ्य पुस्तक निगम का नाम है पुस्तक भवन। मध्य प्रदेश पाठ्य पुस्तक निगम का नाम है पुस्तक भवन। राज्य निर्वाचन आयोग निर्वाचन भवन। राज्य निर्वाचन आयोग का है निर्वाचन भवन। उसके बाद राज्य योजना आयोग विंध्याचल भवन। राज्य योजना आयोग विंध्याचल भवन। नई दिल्ली स्थित मध्य प्रदेश भवन, इसका नाम है मध्यांचल भवन। ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट लगा लीजिए। <clears throat> नई दिल्ली में स्थित मध्य प्रदेश भवन जो है इसका नाम है मध्यांचल भवन। <clears throat> अगला जो है राज्यपाल निवास। राज्यपाल का जो निवास स्थल है उसको कहा जाता है राजभवन। राज्यपाल निवास स्थान का नाम है राजभवन। ये हो गए मध्य प्रदेश के कुछ कार्यालय भवन। अब हम बात करते हैं मध्य प्रदेश में स्थित कुछ प्रमुख पार्क की या कुछ प्रस्तावित पार्क भी है यहाँ पर। तो सबसे पहले डिफेंस पार्क जो प्रस्तावित है यह है पीथमपुर, धार जिले में है। तो मध्य प्रदेश का जो डिफेंस पार्क अभी बनने वाला है <clears throat> ये पीथमपुर में है। अगला है डायमंड पार्क। तो डायमंड पार्क भी इंदौर में ये प्रस्तावित है।
डायमंड पार्क इंदौर में प्रस्तावित है। उसके बाद प्लास्टिक पार्क ये तामोट रायसेन जिले में प्रस्तावित है। इसके बाद अगला जो है पहला डाटा सेंटर पार्क, तो पहला डाटा सेंटर पार्क जो है राज्य का ये भी इंदौर में प्रस्तावित है। ये भी इम्पोर्टेंट लगा लीजिएगा, इम्पोर्टेंट है, ये प्रश्न आ सकता है कि राज्य का पहला डाटा सेंटर पार्क कहाँ पर प्रस्तावित है, तो इंदौर में है। देश का दूसरा महिला पार्क ये भी इंदौर में प्रस्तावित है, यहाँ पर महिला पार्क बनेगा देश का दूसरा। उसके बाद इको टूरिज्म पार्क, तो इको टूरिज्म पार्क जो है यह है रीवा जिले में प्रस्तावित। अगला है बायोटेक्नोलॉजी पार्क, ये इंदौर में प्रस्तावित है बायोटेक्नोलॉजी पार्क। उसके बाद अपेरल पार्क, अपेरल पार्क जो प्रस्ताव जो है ही सही प्रस्तावित नहीं, ऑलरेडी बन चुका है, ये इंदौर में है। उसके बाद जेम्स एंड ज्वेलरी पार्क, ये इंदौर में है, gems and jewellery park Indore. जैव प्रौद्योगिकी पार्क जो है ये भी देपालपुर इंदौर में है, ये इंपॉर्टेंट लगा लीजिएगा, थोड़ा सा आने जैसा चांस है इसको। उसके बाद पहला सौर ऊर्जा पार्क, तो पहला सौर ऊर्जा पार्क जो है ये है गणेशपुर राजगढ़ जिले में, ये भी इम्पोर्टेंट है, इसको भी इम्पोर्टेंट लगा लीजिएगा। जो पहला सौर ऊर्जा पार्क है गणेशपुर राजगढ़। के बाद स्टोन पार्क जो है ये स्टोन पार्क ग्वालियर व कटनी दो जगह है, स्टोन पार्क ग्वालियर में भी है और कटनी में भी है। मसाला पार्क जो है, मसाला पार्क छिंदवाड़ा ज़िले में है, मसाला पार्क छिंदवाड़ा, तो ये भी इम्पोर्टेंट है, मसाला पार्क का भी इम्पोर्टेंट लगा लीजिएगा। अगला जो है निर्यात उर्वरक उद्योग पार्क देवास, निर्यात उर्वरक उद्योग पार्क जो है ये है देवास ज़िले में। उसके बाद अगला जो है पहला आईटी पार्क, तो पहला आईटी पार्क भोपाल में मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा गया प्रश्न है कि पहला आईटी पार्क कहाँ पर है, भोपाल में है। इसके अलावा लास्ट जो है आज का वो है जैव ऊर्जा पार्क, जैव ऊर्जा पार्क जो है ये है रीवा ज़िले में, तो इसको भी आप अच्छे से नोट कर लीजिएगा। तो ये हो गए हमारे मध्य प्रदेश के कुछ कार्यालय भवन व कुछ पार्क जिसमें प्रस्तावित पार्क भी है, तो आप बिल्कुल अच्छे से नोट कर लीजिए अपनी नोट कॉपी में। और इनको जो है एग्ज़ाम्स के लिए थोड़े से ज़्यादा महत्वपूर्ण है, ये टॉपिक्स छोटे-छोटे हैं लेकिन। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में अगले महत्वपूर्ण टॉपिक के साथ। और साथ ही अगर आपने इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल पर जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।